नमस्कार साथियों, मैं शोभित सिंह maxup knowledge में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों उम्मीद है cuet की preparation बेहतरीन चल रही होगी और उसी क्रम को आज हम लोग आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ इस क्लास में वापस आए हैं। दोस्तों हम लोग क्या चल रहा है, हम लोग की जो, जो ज्योग्राफिक सीरीज चल रही है उसमें हम लोग आ गए हैं। अब हम लोग ओशनोग्राफी इस समय चल रहा है, उसमें हम लोग इसमें आज की क्लास में आपको बता दूं हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं कोरल के बारे में, यानी कि कोरल रीफ्स के बारे में। पिछले क्लास में हम लोग ज्वार भाटा पढ़े थे, यानी कि टाइड्स को पढ़े थे। आज हम लोग कोरल रीफ्स यानी कि प्रवाल भित्ति पढ़ने जा रहे हैं। आप सिलेबस में देखेंगे तो इसको भी, इसका भी जिक्र किया गया है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक को हम लोग इस सीरीज में डिस्कस कर रहे हैं। तो आज आपको बता दूं हम लोग कोरल रीफ्स पढ़ेंगे। जो कोरल रीफ्स हैं ये क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, कहाँ पाए जाते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, ये सब बातें हम लोग को जानना है। इससे पहले कि हम लोग अपनी क्लास शुरू करें, आपको बता दूं कि अगर आप लोग पीछे की क्लास अगर मिस कर दिए तो डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, आप लोग वहां से जाकर उस क्लास को देख सकते हैं। साथ में बता दूं डिस्क्रिप्शन में ही प्ले, अ, सॉरी, अ, telegram channel की भी लिंक दी हुई है, वहां से भी आप उसे, अ, ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे कुछ important image to the point आपको वहां मिलता रहता है, जो कि आपकी preparation को और बेहतर बनाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। आज की क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कोरल, कोरल रीफ्स यानी कि प्रवाल भित्ति। प्रवाल भित्ति हो सकता है आप लोग नाम सुने होंगे और बहुत से लोग होंगे कि अभी, अ, इसके बारे में अभी नहीं सुने हों। तो सिलेबस में इसके बारे में दिया है तो डिस्कस करना भी जरूरी है। तो कुछ इसके बारे में तो आपको चलिए जानते हैं, बताते हैं क्या है कोरल रीफ्स यानी कि प्रवाल भित्ति। दोस्तों इसे इस तरह से समझते हैं कि जो कोरल रीफ्स यानी कि प्रवाल भित्ति होते हैं ये एक तरह का जीव होता है जो कि सागरों और महासागरों में पाया जाता है। कोरल जो होता है इसका अधिकतर जो शरीर का हिस्सा होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। इसकी मेन खास बात यह है कि ये जब मर जाते हैं तो इनकी शरीर जल्दी नष्ट नहीं होती है, यानी कि कोरल रिलीफ यानी प्रवाल भित्ति जब मर जाते हैं इनकी जो डेड बॉडी होती है वो लंबे समय तक वैसी पड़ी रहती है, नष्ट नहीं होती है। और बताया जाता है इनका अधिकतर शरीर का जो हिस्सा होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। तो जब ये मर जाते हैं ये सागरों में पाए जाते हैं, अलग-अलग संरचना पाए जाते हैं, अलग-अलग स्थानों पे पाए जाते हैं। तो जब ये मर जाते हैं तो इनके ऊपर क्या होता है, ये जीव जो होते हैं प्रवाल जिसे बोलते हैं, ये म्यू-, जब मर जाते हैं यानी कि इनकी शरीर जब डेड हो जाती है तो वैसे ही पड़ी रहती है। तो जब एक प्रवाल मर जाता है, जैसे कुछ प्रवाल मर गए तो उनके ऊपर, उनकी बॉडी के ऊपर दूसरे प्रवाल का जन्म हो जाएगा। नए प्रवाल का जन्म जब होगा तो वो भी क्या होंगे, उसके ऊपर विकसित होंगे, और जब वो वहाँ पे विकसित होंगे, जब उनकी मृत्यु हो जाएगी, वो जब मर जाएंगे तो वो भी उनके ऊपर ऐसे बॉडी उनकी पड़ जाएगी। यानी कि एक के ऊपर एक प्रवाल जन्म लिया, फिर वो मर गया, फिर उसके ऊपर भी एक प्रवाल जन्म लेगा, उनकी डेड बॉडी के ऊपर एक के ऊपर एक जैसे जो प्रवाल जो होते हैं जन्म लेते रहते हैं। तो इस तरह से देखा जाता है अलग-अलग संरचना हमें देखने को मिलती है सागरों और महासागरों में प्रवाल की। यानी कि जो प्रवाल मर जाते हैं तो उनकी अलग अलग संरचना बनती है जो कि एक, एक जगह इकट्ठा होते जाते हैं, तो जिसे हम बोलते हैं प्रवाल भित्ति यानी कि कोरल रीफ्स। ये कई आकार के होते हैं, छोटे आकार के भी होते हैं, बड़े आकार के भी होते हैं। इतने बड़े-बड़े आकार के होते हैं कि ये आने जाने को भी रुकावट पैदा करते हैं।
तो आज इन्हीं के बारे में हम लोग जानेंगे कि क्या है कोरल रिफ्स, ये क्या क्या कंडीशन हो सकती है। जैसा कि मैंने बताया कि कोरल रिफ्स क्या होते हैं, आगे इनको ये जानना जरूरी है कि आपको बता दूं कि जो कोरल रिफ्स होते हैं यानी कि प्रवाल भित्ति होते हैं, जो सागर महासागर या आप कह सकते हैं समुद्र के सबसे अधिक जैव विविधता वाला पारिस्थितिकी तंत्र होता है। ध्यान दीजिएगा, ये, ये खुद में पारिस्थितिकी तंत्र होता है जो कि सबसे जैव विविधता वाला पारिस्थितिकी तंत्र माना जाता है। तो यहाँ पर ये जहाँ पाए जाते हैं वहाँ पे क्या होता है, कई तरह के भोजन की उपलब्धता हो जाती है। भोजन की उपलब्धता होने के कारण कई तरह के यहाँ जीव भी पाए जाते हैं। आप लोग अक्सर देखते होंगे टीवी पे या आ, कोई चैनल पे आप जब देखते होंगे कि सागरों के अंदर जब आ, कोई गोताखोर अंदर जाता है तो अंदर कई तरह की संरचना देखने को मिलती है, रंग बिरंगे पौधे देखने को मिलते हैं, रंग बिरंगे जीव जंतु देखने को मिलते हैं। तो ये क्या होते हैं, जो प्रवाल भित्ति होते हैं ये भी कई रंग बिरंगे जीव जंतुओं का ही समूह होता है। इसमें कई रंग बिरंगे जीव जंतु देखने को मिलते हैं, इनका अलग अलग कलर भी होता है। तो इस तरह से आप देखते होंगे कि उसमें कई तरह की संरचना पाई जाती है। हालांकि पिछले क्लास अगर हम आप लोग मेरी डिफेंस की क्लास ज्वाइन किए होंगे तो उसमें हम लोग जब बात करते हैं ऑपरेशन कैक्टस की, जो कि भारतीय सेना ने चलाया था मालदीव में, तो वहाँ मालदीव में आप देखेंगे वहाँ पे कई जो को-, वहाँ कोरल आइलैंड है एक तरह से आप कह सकते हैं, वहाँ कोरल पाए जाते हैं। तो कोरल यानी कि यही प्रवाल जो पाए जाते हैं वो कांटे जैसी संरचना होती है, उसी बेस पे नाम दिया था कैक्टस, ऑपरेशन कैक्टस। अगर आप लोग नहीं देखे होंगे तो आप अगर जाएँ तो डिफेंस की playlist में जाके आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं क्लास को, जिसमें हम लोग ऑपरेशन कैक्टस के बारे में पढ़े थे। तो आपको बता दूं जो कोरल रिफ्स होते हैं यानी कि प्रवाल भित्ति होते हैं, ये अलग-अलग संरचना के होते हैं। कई जगहों पे ऐसा देखा जाता है कि एक द्वीप का भी निर्माण कर देते हैं, इतने विशाल हो जाते हैं और ये कठोर भी हो जाते हैं कहीं-कहीं। तो आज इन पे हम जानेंगे अभी कि ये क्या कंडीशन होती है, ये प्रवाल भित्ति कैसे बनते हैं, कैसे विकसित होते हैं, कहाँ पे जीवित होते हैं, कब ये मर जाते हैं, कैसे इनका विकास होता है, ये सब बातें भी हम लोग को इसी में जानना होगा। तो आई होप कि आप लोग ये समझ गए हैं कि क्या है प्रवाल भित्ति और ये कहाँ पाए जाते हैं। अब ये समय आ गया जानने का कि ये बनते कैसे हैं और इनका विकास कैसे होता है, ये कब मर जाते हैं, कब ये इनका और विकास बढ़ता है या इनको और विकास करने में कौन कौन सी ऐसी कंडीशन है जो इनको बाधा डालती है। एक तरह से आप समझें कि प्रवाल भित्ति को जन्म लेने के लिए या विकास करने के लिए कौन-कौन से कंडीशन होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ देखिए फोटो मैंने कुछ कंडीशन लिखा है कि यानी कि जैसे कहाँ पे कोरल जो होते हैं, कोरल रिफ्स होते हैं, प्रवाल जो होते हैं, वो कहाँ पे जन्म होगा उनका, कैसे विकसित होंगे, कहाँ पे वो डेड हो जाते हैं। तो यहाँ पे कुछ कंडीशन है, जैसे फोटोसिंथेसिस है, यानी कि आप लोग जानते हैं, आप लोग नोट करते चलिएगा जो हिंदी मीडियम वाले हैं, फोटो फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान क्या होता है। फिर कॉन्टिनेंटल सेल्फ लिखा है, इसे नोट कर लीजिएगा, महाद्वीपीय मग्न। थर्ड है सालिनिटी यानी कि लवणता। फोर्थ है टेम्परेचर यानी कि तापमान का क्या असर पड़ेगा। टाइड्स यानी कि ज्वार का, ज्वार भाटा आप कह सकते हैं, टाइड्स एंड इप्स बोल सकते हैं। या सिक्स है डेल्टा यानी कि इन सब का हमारे जो कोरल है उन पर क्या असर पड़ता है, क्या वो विकसित होंगे, क्या वो जन्म लेंगे या वो मर जाएंगे, तो इन सब का असर पड़ेगा। कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ कंडीशंस मैंने लिखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग शुरू कर रहे हैं फोटो फोटोसिंथेसिस यानी कि प्रकाश संश्लेषण। तो दोस्तों आपको बता दूं सबसे पहले प्रकाश संश्लेषण है, ध्यान से सुनिएगा।
जो प्रवाल भित्ति होता है इसको भी प्रकाश की आवश्यकता होती है, प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है। जहां पे प्रकाश संश्लेषण क्रिया ज़्यादा होगी, यानी कि अगर प्रकाश इसे मिल रहा है तो ये अच्छे से विकास करेगा, या आप कह सकते हैं इसका जन्म होगा अच्छे से। अगर प्रकाश संश्लेषण मिल रहा है तो अच्छे से विकास भी होगा। इसलिए कहा जाता है कि ये केवल उन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं, उसी सागर, उस सागर के उस क्षेत्र में पाए जाएंगे जहां पे प्रकाश की किरणें, सूर्य की प्रकाश की जो किरणें हैं वो अच्छे से वहां पे पहुंच रही हों। अब जब प्रकाश संश्लेषण की आवश्यकता होती है, कोरल्स को प्रकाश की आवश्यकता होती है, तो ऑब्वियसली जहां पर प्रकाश पाया जाएगा वहीं पर प्रकाश ये कोरल्स पाए जाते हैं। अब एक तरह से समझिए, मान लीजिए कोई सागर है और उसके कुछ ही दूरी पर यहाँ तक पानी भरा है और इसका क्या हो रहा है, यहीं तक केवल इसका क्या हो रहा है, प्रकाश संश्लेषण यानी कि लाइट आ रही है, जो सूर्य की प्रकाश की किरणें हैं, तो ये केवल इन्हीं ऊंचाई पे पाई जाएंगी, इसके नीचे नहीं पाई जाएंगी। अगर ये इसके नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे ये डेड हो जाएंगी प्रवाल भित्ति जो प्रवाल हैं। तो इसलिए जहाँ पे प्रकाश की किरणें पहुँच रही हैं केवल उन्हीं क्षेत्रों में पाया जाएगा, यानी प्रकाश संश्लेषण की आवश्यकता होती है। इसलिए बताया गया कि लगभग आप कह सकते हैं 100 मीटर की गहराई तक ये पाए जाते हैं, इससे ज़्यादा इनका विकास या इनका जन्म नहीं हो पाता प्रवाल का। तो ये पहला हो गया फोटोसिंथेसिस से रिलेटेड कि इनको कैसे 100 मीटर की गहराई से नीचे जाएंगे तो इनका विकास नहीं हो पाएगा, क्योंकि वहां पे प्रकाश की किरणें नहीं पहुंच रही हैं। एक बात और है कि अगर ये तो मैंने बात किया विकास होने का कि अगर सौ से, सॉरी, सौ मीटर से नीचे चले जाएंगे तो इनका विकास नहीं हो पाएगा, लेकिन अगर पैंसठ से मीटर के नीचे चले जाएंगे, 65 मीटर के नीचे चले जाएंगे तो इनका क्या होता है, ये क्या होता है 65 मीटर, तो इनका जैसे जन्म होता है ना, तो ये क्या होंगे, अच्छे से इनका, उम, विका-, जैसे 100 मीटर में जाएंगे तो ये अच्छे से विकास कर नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर सिस-, 100 मीटर तक ये अच्छे से विकास कर सकते हैं, मतलब वहाँ जीवित रह सकते हैं। लेकिन अगर अच्छे से विकास करना है, इनका जो जन्म हुआ अगर उन्हें अच्छे से विकास करना है तो लगभग उन्हें 65 मीटर की गहराई तक रहना होगा। हाँ, अगर अच्छे से उनका विकास हो जाता है तब वो और नीचे जाकर रह सकते हैं 100 मीटर तक, लेकिन 100 मीटर से भी नीचे जाएंगे तब उनकी डेड हो जाएंगे। तो इसलिए अगर अच्छे से विकास करना है, अभी प्रारंभिक स्थिति है, तो उन्हें 65 मीटर तक ही रहना होगा। अगर प्रारंभिक स्थिति से वो आगे निकल गए, यानी कि उनका विकास हो चुका है, अब और आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो 100 मीटर तक रह सकते हैं। तो ये है इन, क्योंकि इनके प्रकाश की आवश्यकता होती है, ये बातें ध्यान दीजिएगा, इनको प्रकाश की भी आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है कॉन्टिनेंटल शेल्फ। हम लोग पिछली क्लास में जब पढ़ रहे थे तो उसमें हम लोग पढ़े थे महाद्वीपीय मग्न ढाल क्या है, जब महाद्वीप में है जो महाद्वीप का वह हिस्सा जो महासागर के जल से ढका हो, महाद्वीप का वह हिस्सा जो महासागरीय के जल से ढका हो, जैसे मान लीजिए यहाँ तक महा ये जो एरिया है ये क्या है, यहाँ पर ढाल जैसा है, या इसकी ढाल ज़्यादा नहीं होती है, सॉरी मग्न तट की बात हम लोग कर रहे हैं, ये क्या है, महाद्वीपीय मग्न तट है, मग्न तट है ये। तो अगर महाद्वीपीय ढाल जो होता है वो ज़्यादा तीव्र होता है, तो हम बात कर रहे हैं महाद्वीपीय मग्न ढाल, सॉरी मग्न तट की। तो ऐसा किनारा जो होता है महाद्वीप का जो जल से ढका हो, तो वहाँ पर उसकी बात की जा रही है कि जो अगर कॉन्टिनेंटल शेल्फ, इसकी क्या है गहराई, यानी कि जो ढाल है वो ज़्यादा है, यानी कि आप कह सकते हैं पाँच छः सात आठ इससे ज़्यादा है तो क्या होगा, वहाँ पे ये जो प्रवाल भित्ति होते हैं अच्छे से यहाँ पे नहीं विकास करेंगे। क्यों नहीं विकास करेंगे? क्योंकि अगर ये ढलान जो है ज़्यादा हो जाएगा तो यहाँ पर कोरल रुक नहीं पाएंगे और क्या करेंगे, गहराई में चले जाएंगे, और गहराई में चले जाएंगे तो ये वहाँ पे प्रकाश नहीं मिलेगा, प्रकाश नहीं मिलेगा तो इनका अच्छे से विकास नहीं होगा और ये डेड हो जाएंगे। तो इसलिए कहा जाता है कि जो कॉन्टिनेंटल शेल्फ है यानी कि मग्न तट है वो ज़्यादा उसका ढलान नहीं होना चाहिए, सामान्य होना चाहिए। आप कह सकते हैं लगभग चार पाँच डिग्री तक हो या एक से चार पाँच डिग्री तक इसका ढाल होना चाहिए। कहीं कहीं आगे पीछे थोड़ा बहुत डेटा दिया हुआ है। नेक्स्ट है सैलिनिटी यानी कि लवणता। अब लवणता का क्या असर पड़ता है, देखिए क्या बताया गया कि जो प्रवाल भित्ति होते हैं, जो प्रवाल होते हैं, इनको क्या होता है, पोषक तत्वों की आवश्यकता पड़ती है। ये जो लवणता होती है उससे भी पोषक तत्व प्राप्त करते हैं। अगर महासागरों में लवणता कम है तब पर भी इनके लिए खतरा है, अगर महासागरों में लवणता ज़्यादा है तब पर भी इनके लिए खतरा है। पहली बात, अगर कम है लवणता तो क्या होगा, क्योंकि इन्हें पता है कि अगर लवणता की कमी हो गई तो प्रवाल के लिए पोषक तत्वों की भी कमी हो जाएगी। यदि लवणता ज़्यादा हो गई, आवश्यकता से ज़्यादा हो गई, तो क्या होता है, इनकी जो शरीर होती है वो झुलस जाती है। जो प्रवाल होते हैं उनकी शरीर क्या होती है, झुलस जाती है ज़्यादा लवणता होने की वजह से। और कम लवणता है तो क्या होगा, इनको पोषक तत्वों कमी हो जाएगी, तब पर भी ये क्या होते हैं, डेड हो जाते हैं। तो इसलिए न तो ज़्यादा लवणता हो न तो कम हो। किसकी बात की हम लोग, सैलिनिटी की यानी लवणता की। तो ये हो गया इस लवणता। नेक्स्ट है टेम्परेचर, तापमान। तापमान पे आप ध्यान दीजिएगा। तापमान को कहा गया, जैसे कि हम लोग बात की लवणता न तो ज़्यादा हो न तो कम हो, उसी तरह यहाँ पर तापमान की बात की गई है कि अगर तापमान ज़्यादा हो रहा है तब पर भी इनके लिए खतरा रहेगा, तापमान कम है तब पर भी इनके लिए खतरा होगा। तो ठीक यहाँ पे टेम्परेचर के लिए भी देखा जाता है, यानी कि सामान्य तापमान रहे, आप कह सकते हैं लगभग 21 से 27 डिग्री तापमान इनके लिए अनुकूल होता है, इनके लिए बढ़िया होता है, न तो इससे ज़्यादा हो न तो इससे कम हो। इससे एक प्रश्न पूछा गया था एक बार कि ध्रुवों पर क्यों जो कोरल्स होते हैं नहीं पाए जाते या न के बराबर पाए जाते हैं, तो इसका सामान्य आंसर यही है कि वहाँ पर तापमान बहुत कम होता है। तो इससे हमें क्या पता चलता है, तो जो प्रवाल होते हैं, कोरल्स होते हैं, न तो ज़्यादा तापमान में पाए जाएंगे न तो कम तापमान वाले क्षेत्र में पाए जाएंगे। सामान्य तापमान लगभग आप कह सकते हैं इक्कीस से सत्ताईस डिग्री सेल्सियस तापमान होना चाहिए। तो ये बात होगी तापमान का कोरल्स पर क्या प्रभाव पड़ता है। नेक्स्ट है टाइड्स यानी कि ज्वार भाटा। अभी पिछली क्लास में हम लोग ज्वार भाटा पढ़े हैं, जिसमें हम लोग पढ़े थे कि जल स्तर जब ऊंचा हो जाए तो उसे टाइड्स बोलेंगे और जल स्तर नीचा हो जाए सामान्य जल स्तर से तो उसे इप्स बोलते हैं। तो ये ज्वार भाटा हम लोग पिछली क्लास में पढ़ लिए हैं कि अगर आप लोग मिस कर दिए हैं तो उस क्लास को जाके ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पर हम लोग जानते हैं कि क्या होता है, जल स्तर ऊपर नीचे होता है, यानी कि उथल पुथल होती रहती है एक तरह से समझिए। तो अगर जल स्तर ऊपर नीचे हो रहा है, उथल पुथल सागरों में हो रहा है, तो ये अच्छे से विकास नहीं कर पाएंगे। कभी इनके क्या होगा, ये जल स्तर इनसे नीचे चला जा सकता है, कभी इनसे बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा, तो ऐसे में अच्छे से विकास नहीं कर पाएंगे और ये डेड भी हो जाते हैं। तो इसलिए जो टाइड्स होते हैं, जहाँ पर ज़्यादा टाइड्स आते हैं वो क्या होता है, इनकी, इनके लिए बढ़िया नहीं होता है, वहाँ पर ये अच्छे से विकास नहीं कर पाते हैं जहाँ पर ज्वार भाटे आते रहते हैं।
नेक्स्ट है हमारा डेल्टा। डेल्टा के क्षेत्र यानी कि जहाँ नदियों का मुहाना है, जहाँ डेल्टाई क्षेत्र है, नदियाँ क्या करती हैं, अपने साथ अवसाद लेके आती हैं और धूल मिट्टी कण कई बहुत सारे मलबा ला के वहाँ पे सागरों महासागरों में गिराती हैं। तो होता क्या है कि जो प्रवाल होते हैं, जो जीव होते हैं, ये, ये श्वसन कर, ये भी श्वसन करते हैं। तो इनका जो श्वसन अंग है उसमें क्या होता है, नदियों द्वारा लाया गया मलबा क्या होता है, इनके श्वसन अंगों में क्या होता है, फंस जाता है, जम जाता है, जिसके वजह से श्वसन क्रिया नहीं कर पाते हैं और अंतोगत्वा ये मर जाते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि जहाँ पर नदियों का जल आके गिरता है, जिसमें मलबा आके गिरता है, ढेर सारे अवसाद आके गिरते हैं, तो वो भी क्या होता है, इस प्रवाल के लिए बढ़िया नहीं होता है। तो यहाँ पर हम लोग कुछ कंडीशंस देखे थे कि कौन सा कंडीशन, कौन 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 से कंडीशन में जो प्रवाल होता है वो अच्छे से विकसित होता है और वहाँ पे रहता है, और साथ में कैसे कंडीशन में वो मृत हो जाते हैं, यानी कि कौन सा कंडीशन उनके लिए अच्छा नहीं है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ एक बार फिर से, फोटोसिंथेसिस यानी कि उनके लिए प्रकाश संश्लेषण जरूरी है, इसलिए उन्हें ज़्यादा गहराई में नहीं जाना चाहिए प्रवाल को। नेक्स्ट कॉन्टिनेंटल सेल्फ, अगर कॉन्टिनेंटल सेल्फ ज़्यादा है, ढलान ज़्यादा है, मग्न तट की ढलान ज़्यादा है, तो वो क्या होंगे, वो रुकेंगे नहीं, नीचे गहराई में चले जाएंगे और मैं पता गहराई में जाने पर उन्हें प्रकाश नहीं मिलेगा, जिससे वो मृत हो जाएंगे। नेक्स्ट है सैलिनिटी यानी कि लवणता, अगर लवणता ज़्यादा है तो इनकी शरीर झुलस जाती है, लवणता कम रहेगी तो इनको पोषक तत्वों की कमी हो जाएगी। तो इसलिए क्या होता है, सामान्य लवणता यहाँ होनी चाहिए आवश्यक सैलिनिटी, ना तो ज़्यादा हो ना तो कम। उसी तरह हम बात करें टेम्परेचर की, यानी कि तापमान अगर ज़्यादा है तब पर भी उनके लिए खतरा है, तापमान कम है तब पर भी उनके लिए खतरा है, इसीलिए ध्रुवों पर क्या होते हैं, कोरल्स नहीं पाए जाते हैं। फिफ्थ है टाइड्स यानी कि ज्वार भाटा। ज्वार भाटा में अगर हम बात करें तो हमेशा क्या हो रहा है, जल स्तर में ऊपर नीचे यानी कि उथल पुथल स्थिर नहीं है। तो इसके लिए कहा गया कि जहाँ ज्वार भाटा ज़्यादा आते हैं वहाँ पे कोरल्स अच्छे से विकास नहीं कर पाते हैं। साथ में एक बात और नोटिस कीजिएगा, जहाँ पर शांत जल भी पाए जाएंगे वहाँ पर भी अच्छे से विकास नहीं करेंगे, यानी कि एक सामान्य गतिविधि बस केवल होनी चाहिए, ज़्यादा ना उथल पुथल हो और न जल स्तर क्या हो, या जल जो हो शांत, एकदम शांत हो। तो ऐसे या तो एकदम शांत है तब पर भी खतरा है, या वहाँ ज्वार भाटा का क्षेत्र तब पर भी कोरल्स के लिए खतरा हो सकता है। नेक्स्ट है डेल्टा यानी कि नदियों का मुहाना। अगर बात करें तो नदियां जहाँ पे ला के मलबा गिराती हैं सागरों महासागरों में, तो अपने साथ ढेर सारे मलबा लाती हैं, जिससे कि जो जीव होता है, कोरल्स जो होता है, उसके श्वसन अंगों में क्या होते हैं, मलबा भर जाता है, धूल मिट्टी कण इसे जो भी है वो भर जाते हैं, जिसकी वजह से वो श्वसन नहीं कर पाती और उनकी क्या होती है, मृत्यु हो जाती है। और जब मृत्यु हो जाती है तो एक के ऊपर एक के ऊपर वो जम के एक संरचना बन जाती है, जिसे प्रवाल भित्ति कहते हैं। तो आई होप कि आप लोगों को एक समझ में आ गया है। एक क्लास में हम लोग वैसे कोरल्स की बात किए थे, जिसमें हम लोग जब ऑपरेशन कैक्टस की चर्चा कर रहे थे, भारतीय सेना ने चलाया था मालदीव में, तो वहाँ पे इसी वजह से उसको नाम दिया गया था ऑपरेशन कैक्टस। उस पर डिटेल हम लोग डिस्कस किए हुए हैं। तो आई होप कि आप लोगों को ये अच्छे से समझ में आ गया है क्या है कोरल रीफ्स। ने आगे हमें ये जानना है कि कोरल रीफ्स कितने प्रकार के होते हैं, या आप एक तरह से कर सकते हैं कि कोरल रीफ्स की संरचना कौन-कौन सी होती है, कैसी संरचना पाई जाती है। तो इस बेस में आप कह सकते हैं कि अलग-अलग प्रकार में बांटा गया है कि कौन-कौन से कोरल रीफ्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग यही चीज़ डिस्कस करेंगे कि कोरल रीफ्स कितने प्रकार के होते हैं या उनकी कैसी संरचना होती है, कहाँ पाए जाते हैं, क्या खासियत होती है, इन सब बातों को जानेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी है।
तो हम लोग फिर आएंगे नेक्स्ट क्लास में। आपको बता दूं अगर पीछे क्लास आप लोग मिस कर दिए हैं तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक दी हुई है, वहाँ से जाके आप लोग पीछे की क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आप लोग अपनी preparation भी जारी रखिएगा, यहाँ से भी आप बूस्टर डोज लेते रहिएगा। telegram channel से भी आप जुड़ सकते हैं, कुछ important image to the point daily आपको जाता है, जिससे कि आपकी preparation को और बेहतर बनाएगा। तो दोस्तों I hope कि आप लोगों को अच्छे से जान ये क्लासेज अच्छी लग रही हैं। फिर हम आएंगे एक नेक्स्ट क्लास में और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।